रीमा, तुम्हारी सुगंधा मैम का कॉल आया था। उन्होंने बताया कि तुम इस बार डांस कंपटीशन में पार्टिसिपेट नहीं कर रही हो। ऐसा क्यों बेटा? आ, इस बार मेरा मन नहीं है मॉम। क्या बात कर रही हो? तुम और डांस के लिए मना कर दो। नहीं, ज़रूर बात कुछ और है। चलो जल्दी बताओ मुझे। रीमा ने अपनी माँ के सवाल का कोई जवाब नहीं दिया। उल्टा वो अपनी जगह से उठी और जाकर अपने कमरे से क्रीम उठाकर ले आई। और फिर, क्योंकि मॉम, आपकी इस क्रीम से भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ। मैं इसे लगाने से पहले जितनी काली थी, अब भी उतनी ही काली हूँ। अरे, पर इस सब का तुम्हारे डांस कंपटीशन से क्या कनेक्शन है? कनेक्शन है मॉम, क्योंकि जब मैं इस काले फेस के साथ सबके सामने जाती हूँ तो कोई मेरा डांस नहीं देखता, बस मेरा मज़ाक उड़ाते हैं। नहीं बेटा, ऐसा नहीं है। अगर ऐसा होता तो तुम्हारी मैम तुम्हें डांस कंपटीशन में पार्टिसिपेट करने के लिए फोर्स क्यों करती? वो इसलिए क्योंकि मैम को इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि मैं कंपटीशन में जीतूं या हार जाऊँ, पर मुझे बहुत फ़र्क पड़ता है। मुझे पता है मैं चाहे कितनी भी मेहनत कर लूँ, कभी भी डांस कंपटीशन में फ़र्स्ट नहीं आ सकती, इसीलिए अब मुझे पार्टिसिपेट ही नहीं करना। इतना कहकर रीमा सीधा अपने रूम में चली गई। ये साफ़ नज़र आ रहा था कि वो अपने काले रंग की वजह से अपना आत्मविश्वास खो रही थी। रीमा को हमेशा से डांस करने का बड़ा शौक था और वो डांस करती भी बहुत अच्छा थी, लेकिन जैसे जैसे वो बड़ी हो रही थी, उसे अपने काले रंग पर शर्मिंदगी महसूस होने लगी थी। सबके सामने डांस करना तो दूर की बात है, अब तो वो सबकी नज़र में आने से भी डरने लगी थी। Reema, now it's your turn, come here and read this chapter in front of the class. Sorry ma'am, today I am not feeling well, so. Reema, this is not good. तुमने कल भी यही बोलकर रीडिंग से मना कर दिया था, पर आज कोई बहाना नहीं चलेगा। पूरा चैप्टर ना सही पर थोड़ा तो रीड करना ही होगा। रीमा अपनी सारी हिम्मत समेटकर अपनी डेस्क से उठी, लेकिन वो जैसे ही सारे बच्चों के सामने पहुँची तो उसे देखकर कुछ बच्चे हंसने लगे। सुमित, what happened? क्यों हँसी आ रही इतनी?
मैम देखिए ना, रीमा की यूनिफॉर्म और उसके फेस में कोई डिफरेंस ही नहीं है, सब कुछ ब्लैक ब्लैक। <laughs>
उस बच्चे की बात सुनकर पूरी क्लास रीमा पर हंसने लगी और ये देखकर सुगंधा मैम ने गुस्से से कहा, shut up you all, what nonsense is this? अब कोई नहीं हंसेगा। रीमा, now you start. ऐसा नहीं था कि रीमा पढ़ने में कमजोर थी, लेकिन फिर भी वो सबके सामने चैप्टर की रीडिंग नहीं कर पा रही थी, क्योंकि उसके दिमाग में वही सब चल रहा था जो अभी अभी उसके साथ हुआ था। और जब वो खुद को रोने से नहीं रोक पाई तो वो अपनी बुक लेकर बिना कुछ कहे वापस अपने डेस्क पर आकर बैठ गई और सिर नीचे करके रोने लगी। सुगंधा मैम ने उस वक्त रीमा से कुछ नहीं कहा और एक दूसरे बच्चे को चैप्टर रीड करने के लिए खड़ा कर दिया।
लेकिन फिर क्लास खत्म होने के बाद, Reema come in staff room, I want to talk with you. Reema को यही लग रहा था कि आज उसे सुगंधा मैम से बहुत डांट पड़ने वाली है। वो डरते हुए स्टाफ रूम पहुँची और सुगंधा मैम के पास जाकर बोली, I am sorry ma'am. Hmm you should, but हम इसके बारे में बाद में बात करेंगे, पहले हम बाहर गार्डन में चलते हैं। ओके, कम विद मी। अब तो रीमा की हालत और खराब होने लगी क्योंकि वो रिसेस का टाइम था और बाहर गार्डन में बहुत सारे बच्चे मौजूद थे जिनके बीच जाने में रीमा को बहुत डर लग रहा था। पूरे school में रीमा का एक भी दोस्त नहीं था। उसे यही लगता था कि उसके काले रंग की वजह से कोई भी उससे दोस्ती नहीं करेगा और यही वजह थी कि उसने कभी किसी से दोस्ती करने की कोशिश भी नहीं की। वो हमेशा अकेले बैठना ही पसंद करती थी, लेकिन अब सुगंधा मैम के कहने पर उसे सबके बीच जाना ही था। वो सुगंधा मैम के पीछे चलती गई और फिर, Reema, now tell me what's the problem. Nothing, nothing ma'am. No, मैंने हमेशा नोटिस किया है तुम बहुत अंडर कॉन्फिडेंट हो। पूरी क्लास में तुमने एक भी फ्रेंड नहीं बनाया। बी रिलैक्स बेटा एंड टेल मी एवरीथिंग, जो भी तुम फील करती हो। नो मैम, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस बस मुझे अकेले रहना ही अच्छा लगता है। ओके, बट तुम्हारी मम्मा ने तो मुझे कुछ और ही बताया है। सुगंधा मैम की ये बात सुनकर रीमा को झटका लगता है। अब वो और झूठ नहीं बोल सकती थी। वो फिर से रोने लगी। तब सुगंधा मैम ने उसके सिर पर हाथ फेर, रीमा टेक इट इजी, काला रंग होने में कोई बुराई नहीं है, trust me. No ma'am, this is worst, मैं काली हूँ इसीलिए मेरा कोई दोस्त नहीं है, कोई मुझसे बात नहीं करता, सब मेरा मजाक उड़ाते हैं। मैं चाहे कितनी भी मेहनत कर लूं उसका कोई फायदा नहीं। मेरे इस काले रंग की वजह से मेरा कभी कुछ नहीं हो सकता। जो तुम्हारा मजाक उड़ाते हैं, प्रॉब्लम उनकी नजर में है, तुम्हें नहीं। वेल, ये सब छोड़ो, अम, मुझे तुम्हें किसी से मिलवाना है। No ma'am, I don't want to meet anybody, मुझे क्लास में जाना है। Okay then you can go. Sugandha ma'am का जवाब सुनकर रीना हैरान हो गई, लेकिन फिर भी वो अपनी क्लास में लौट गई और वहां जाकर रोने लगी। फिर school की छुट्टी के समय, स्टूडेंट्स, कल सभी को school आना कंपलसरी है। कल एक बहुत ही खास गेस्ट आप सबसे मिलने आने वाली हैं, उनका नाम है मिस रागेश्वरी। मैम, मिस रागेश्वरी कौन है? वो हमारे school बोर्ड की मेंबर भी हैं और एक मशहूर टीवी एक्ट्रेस भी। टीवी एक्ट्रेस का नाम सुनते ही सारे बच्चे बहुत खुश हो गए, लेकिन रीमा के चेहरे पर अब भी कोई एक्साइटमेंट नहीं था। फिर अगले दिन school में, अरे यार, ये रागेश्वरी मैम कब आएंगी? मैं उनसे मिलने के लिए बहुत ही एक्साइटेड हूँ। हाँ मैं भी, वो टीवी एक्ट्रेस है तो I guess देखने में तो बड़ी ही सुंदर होंगी। अ, मुझे तो उनका मेकअप देखना और उनकी ड्रेस भी।
फिर मैं भी वैसे ही तैयार होने का ट्राई करूँगी। रहने दे, तुझसे ना हो पाएगा। मेरी मम्मा ने बताया मुझे, मिस रागेश्वरी बहुत ही मशहूर लेडी हैं। वो देखने में जितनी सुंदर हैं, उतनी ही स्किल्ड भी हैं। वो बहुत ही फ़ेमस डांसर हैं। उन्होंने कई इंटरनेशनल कॉम्पिटिशन्स में हमारी कंट्री को रिप्रेजेंट किया है। पास ही बैठी रीमा ये सब सुन रही थी और जब उसने सुना कि स्कूल में आने वाली गेस्ट एक मशहूर डांसर भी है तो कहीं ना कहीं उसके मन में उनसे पर्सनली मिलने की इच्छा हुई। लेकिन तभी उसने सोचा, नहीं, वो डांसर होने के साथ साथ टीवी एक्ट्रेस भी तो है, यानी देखने में बहुत ही सुंदर होंगी वो। तो भला वो मुझ जैसी काली लड़की से क्यों बात करना चाहेंगी? वो तो मेरी तरफ़ देखेंगी तक नहीं। ये भी हो सकता है कि मुझे देखकर वो नाराज़ हो जाए। यही सोचकर रीमा अपनी क्लास के बिल्कुल कोने वाली बेंच में जाकर बैठ गई। फिर कुछ देर बाद सुगंधा मैम क्लास में आई। उनके साथ गेस्ट के रूप में आई मिस रागेश्वरी भी मौजूद थी, जिनका इंतज़ार वहाँ हर कोई कर रहा था। लेकिन तभी, अरे यार, क्या सच में ये है मिस रागेश्वरी? ओह गॉड, ये तो कितनी काली है। हाँ लेकिन फिर भी इनका ड्रेसिंग सेंस और मेकअप कितना अच्छा है। सच में काली होके भी कितनी अच्छी दिख रही है ये। जब रीमा ने यह सब सुना तो उसकी गर्दन अपने आप ही ऊपर उठ गई और वो भी ये देखकर चौंक गई कि सच में मिसेस रागेश्वरी का रंग तो काफ़ी काला था, लेकिन बावजूद इसके वो बहुत ही कॉन्फिडेंट और खुश दिख रही थी। मिस रागेश्वरी ने एक एक करके कई बच्चों से बात की और फिर उन्होंने रीमा की तरफ़ देखकर कहा, hello sweetie, may I know your pretty name? Me myself Reema. Oh wow, well Reema, मुझे सुगंधा मैम ने बताया कि तुम डांस बहुत अच्छा करती हो, तो क्या हम रिहर्सल हॉल में चल सकते हैं? रीमा घबराई हुई थी, लेकिन वो चाहकर भी ना नहीं बोल पाई और मिस रागेश्वरी के साथ रिहर्सल हॉल में चली आई। लेकिन अब भी उसमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो अच्छे से पूरा डांस करके दिखा सके। वो बार बार बीच में ही रुक रही थी। अब कोई बात नहीं बेटा, it's okay. No ma'am, it's not okay. मैं डांस नहीं कर सकती क्योंकि मैं आपके जैसी नहीं हूँ। ओ डियर, कम here और sit with me. You know Reema, मैं भी कभी तुम्हारी जगह पर थी। इसी स्कूल की उसी क्लास में, उसी कोने वाली बेंच पर हमेशा अकेली बैठी रहती थी, बिल्कुल तुम्हारी तरह। मेरा भी कोई फ्रेंड नहीं था और मुझे भी यही लगता था कि मैं काली हूं इसलिए कभी कुछ नहीं कर सकती। क्या सच में मैम? बट आप तो बहुत सक्सेसफुल हो और फेमस भी, तो ये सब आपने कैसे किया? बिल्कुल वैसे जैसे अब तुम करोगी। रीमा लिसन, गॉड ने जिसको जैसा बनाया है उसे वैसे ही एक्सेप्ट करना चाहिए, लेकिन दूसरों से ये उम्मीद रखने से पहले आपको खुद को एक्सेप्ट करना होगा, तब जाकर दूसरे भी आपको एक्सेप्ट करेंगे।
हम इंसान गॉड की सबसे खूबसूरत क्रिएशंस हैं, क्योंकि हम चाहे तो कुछ भी कर सकते हैं। बस देर है इस बात को समझने की और कॉन्फिडेंट हो जाने की। कुछ समझ आया? रीमा ने खुशी से अपनी गर्दन हिलाई और अपनी जगह से उठकर एक बार फिर से डांस करने लगी। लेकिन इस बार डांस करते हुए वो एक बार भी नहीं रुकी, क्योंकि उसे वो मदद मिल चुकी थी जिसकी उसे वाकई ज़रूरत थी। वो अब अच्छे से समझ चुकी थी कि अब उसे क्या करना है और कैसे करना है। पलक काले रंग वाली लड़की थी, जिस वजह से उसके school में हर कोई उसके काले रंग को लेकर उसे चिढ़ाता था, खासकर उसकी अपनी क्लास के टीचर और बच्चे। पलक, तुम लाइन में सबसे पीछे खड़ी हो जाओ और टीना सांची, तुम कुछ सुंदर लड़कियाँ आगे आ जाओ। प्रिंसिपल मैम का ऑर्डर है, हमारे school के बेस्ट बच्चों का फ़ोटो school मैगजीन में छपेगा, इसलिए मैं चाहती हूँ मेरी क्लास के बच्चों का फ़ोटो ही मैगजीन में छपे। पर मैम, ये पलक तो बहुत काली है, पूरी फ़ोटो इसी से खराब हो रही है। मैम, ऐसा नहीं हो सकता हम इस पलक को इस फ़ोटो में से हटा दें। नहीं बच्चों, अगर ऐसा हो सकता तो ये काम सबसे पहले मैं ही कर देती। मैं खुद नहीं चाहती ये kali student मेरी क्लास में भी रहे। मैम, मैं पानी पीने जाऊं? हाँ जाओ, मेरे सिर पर खड़ी मत रहो, और हो सके तो थोड़ा पानी से मुंह धोकर भी आ जाना, शायद तुम्हारा काला रंग चेहरे से उतर जाए और फ़ोटो थोड़ी अच्छी आ जाए। टीचर की और बच्चों की बातों को सुनकर पलक रोती हुई वॉशरूम की तरफ़ चली जाती है और वहां जाकर फूट फूट कर रोने लगती है। पलक के माता पिता दोनों नौकरी करते थे और बड़ी मेहनत से पैसे कमाकर उन्होंने पलक का अंग्रेजी मीडियम में एडमिशन करवाया था, इसलिए पलक अपने माता पिता से कभी भी अपना दुख नहीं कहती थी। पलक को दौड़ने का बहुत शौक था। वो रोजाना सुबह school जाने से पहले दौड़ने का अभ्यास करती थी, पर वो जब भी अपनी टीचर से school में दौड़ प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए कहती थी तो उसकी टीचर उसे साफ मना कर देती थी और बच्चे उस पर हंस देते थे। तू दौड़ेगी? <laughs> अपनी शक्ल देखी है कभी शीशे में? मैम तुझे कभी भी दौड़ प्रतियोगिता में नहीं लेंगी। आज तक हमेशा से टीना ही विनर रही है और आगे भी रहेगी। इतनी देर में क्लास टीचर भी आ जाती हैं। बच्चों, हमारे school को बहुत ही बड़े लेवल पर दौड़ प्रतियोगिता के लिए भेजा जा रहा है। टीना, मैंने तुम्हारा नाम प्रिंसिपल मैम को दे दिया है। ओके मैम, मैं आज से ही प्रैक्टिस शुरू कर देती हूँ। मैम, मैं भी दौड़ प्रतियोगिता में भाग लेना चाहती हूँ। नहीं पलक, मैं तुम्हें इस प्रतियोगिता में नहीं ले सकती। तुम देखने में बिल्कुल भी सुंदर नहीं हो, और अगर मैंने तुम्हें इस प्रतियोगिता में ले लिया और तुम हार गई तो प्रिंसिपल मैम मुझ पर गुस्सा होंगी। पलक रोती हुई घर आती है, पर जैसे ही वो अपनी माँ को सामने देखती है, अपने आंसू पोंछ लेती है और खाना खाने बैठ जाती है। पर उसका मन उदास था, इसलिए पलक अगले दिन school की छुट्टी ले लेती है। उसे पता था कि वो school जाएगी तो और बच्चों को प्रतियोगिता में जाता देख उसका मन दुखेगा।
अरे पलक बिटिया, आज तो school नहीं जा रही? नहीं माँ, आज बस थोड़ा सिर में दर्द है, इसलिए घर पर आराम करूँगी।
कोई बात नहीं पलक बिटिया, तू तो रोज़ाना ही school जाती है। आज छुट्टी कर ले और आराम करना।
एक काम करो, आज तुम चले जाओ, मैं पलक के पास ही रुक जाती हूँ। उसे किसी चीज़ की ज़रूरत होगी तो बना दूँगी।
ठीक है, फिर मैं अकेला ही काम पर चला जाता हूँ।
पलक की माँ उसके पास ही घर पर रुक जाती है। पलक सो रही थी और उसकी माँ काम कर रही थी। इतनी देर में दरवाजे पर कोई आता है।
जी, मेरा नाम रामलाल है। मैं पलक बिटिया के school का चपरासी हूँ। मुझे वहाँ की प्रिंसिपल मैम ने भेजा है। उन्होंने तुरंत ही पलक को school बुलाया है। वो किसी दौड़ प्रतियोगिता में जाना है, शायद यही बात हो रही थी।
पलक को पर उसकी तो अभी तबीयत। रामलाल भैया, आप मैम को बोल दो मैं अभी तैयार होकर school पहुँचती हूँ। दौड़ प्रतियोगिता का नाम सुनकर मानो पलक के दिमाग में कौन सी फुर्ती आ गई कि वो जल्दी से तैयार होकर school पहुँच गई। अच्छा तो तुम पलक हो बेटा, हमें तुम्हारी बहुत ज़रूरत है और इस school को भी। टीना जो तुम्हारी क्लास की है, वो इस प्रतियोगिता में भाग नहीं ले सकती। उसके पैर में चोट आ गई है, इसलिए डॉक्टर ने उसे दौड़ने के लिए मना किया है। हम चाहते हैं कि तुम अपने school के लिए इस प्रतियोगिता में हिस्सा लो और जीत कर ही लौटो। मैम, मैं आपसे वादा करती हूँ, मैं इस प्रतियोगिता में जीत कर ही लौटूँगी। पलक, मुझे माफ़ कर दो बेटा, मैंने एक टीचर होकर भी तुम्हारे साथ कितना गलत व्यवहार किया। पर आज जब हमारी क्लास की और school की इज़्ज़त का सवाल है तो हमें तुमसे बेहतर दौड़ प्रतियोगिता के लिए कोई बच्चा नज़र ही नहीं आया। मैं जानती थी कि तुम रोज़ाना सुबह दौड़ने का अभ्यास करती हो, इसीलिए मुझे तुम्हारा नाम सबसे पहले याद आया। मेरी शुभकामनाएँ तुम्हारे साथ हैं। पलक देखना, तुम इस प्रतियोगिता में जीत कर ही लौटोगी। Thank you ma'am, thank you so much. मैं आपसे वादा करती हूँ, मैं इस प्रतियोगिता में ज़रूर जीतूँगी। पलक की क्लास के सब बच्चे भी उसे शुभकामनाएँ देते हैं और पलक पूरे जोश के साथ दौड़ प्रतियोगिता में हिस्सा लेती है और जीत कर लौटती है। उसकी प्रिंसिपल मैम और क्लास टीचर उसे इनाम में ट्रॉफी देकर सम्मानित करती हैं। ट्रॉफी लेकर पलक घर पहुँचती है। प्रतियोगिता जीतने की खुशी पलक के माता पिता उसके चेहरे पर साफ़ साफ़ देख रहे थे। उस दिन के बाद से पलक को कभी भी कोई भी उसके काले रंग के लिए नहीं बोलता था, बल्कि सब उसकी बहुत तारीफ़ करते थे।
Best Buddies.
Best Buddies.
Hello friends.
Thanks for watching this video.
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट्स करें इस वीडियो पर। और हाँ, शेयर करना भी ना भूलें।
और भी मजेदार वीडियो देखने के लिए नीचे दिए गए बेल आइकॉन को दबाएँ।
देखते रहिए बेस्ट बडीज।
देखते रहिए बेस्ट बडी।